मेरे कंधी पर बैठा मेरा बेटा जो मेरे कंधी भी खड़ा हो गया उजी से कहने लगा देखो पापा मैं तुमसे बड़ा हो गया मैंने कहा बेटा इस खूबसुरत गलत फैमी में भले जक्ड़े रहना मगर मेरा हाथ अकड़े रखना जिस दिन ये हाथ छोट जाएगा बेटा तेरा रखना भी तोट जाएगा दुनिया वास्तव में उतनी हसीन नहीं है देख तेरे पाउं तले अभी जमी नहीं है मैं तो बाप हूँ बेटा बहुत खुश हो जाओंगा जिल दिन तू वास्तव में मुझसे बड़ा हो जाएगा मगर बेटे कंदे पे नहीं जब तू जमीन पे खड़ा हो जाएगा ये बाप तुझको अपना सब कुछ दे जाएगा तेरे कंदे पर दुनिया से चला जाएगा तेरी कंदे पर दुनिया से चला जाएगा दुनिया में हर इंसान अपना दुख किसी न किसी के साथ साजा करें लेता है लेकिन एक बाप भी है जो अपना दुख किसी से साजा नहीं करता है वो आपको डाट कर अपने गुस्से को कभी-कभी दिखा देता है लेकिन कभी रोकर अपने दंद को बया नहीं करता क्योंकि उसे पता है कि आपके भविश्य की मजबूर दोर उसकी हिम्मत में है इसलिए वो रोता नहीं लेकिन वो रोता नहीं इसका मतलब ये नहीं कि उसके आखों में आसों नहीं है आज उसके अंदर भी है और उसके होसलों का कुछ जवाम नहीं है इसलिए आप दुनिया में किसी के बारे में सोचे या ना सोचे लेकिन उस बाप के बारे में जरूर सोचना जो बिना रुके बिना ठके बिना रोए बिना अपने तकलीट किसी को बताए इश्वर से आपकी काम्याबी की गुहार लगाता है और इसलिए क्योंकि अबबा अपना सब कुस तुझे दे जाएगा आप तेरे कंदों पर इस दुम्या से चला जाएगा